स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है कि आपको क्लासेस काफ़ी अच्छी लग रही हैं और आप टाइम टू टाइम क्लास ले रहे हो और अपना काम करते जा रहे हैं, ठीक है? तो आज अपनी पर्यावरण की दूसरी क्लास है और इसमें अपन ने जो पहला चैप्टर अपन पढ़ रहे थे, ठीक है, रिश्तों की जानकारी, ठीक है, तो उसको अपन आगे पढ़ेंगे और आज अपना चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं और चैप्टर को अच्छे से समझते हैं।
चलिए, तो मैंने लास्ट पैराग्राफ मैंने यहाँ तक पढ़ लिया था, लेकिन मैं यहाँ से पढ़ रहा हूँ ताकि आपको पुराना याद आ जाए। संजना ने अपनी माँ से पूछा, माँ माँ मेरी कक्षा में अंजलि बाएँ हाथ से लिखती है, लेफ्ट हैंड से, लेकिन उसकी लिखावट बहुत अच्छी है और इसकी, इसके लिए उसे इनाम भी दिया गया है। मैंने उससे पूछा कि तुम दाएँ हाथ से क्यों नहीं लिखती, राइट हैंड से क्यों नहीं लिखती, हम सब तो राइट हैंड यानी दाएँ हाथ से लिखते हैं। तो उसने कहा, मैं सभी कार्य बाएँ हाथ यानी लेफ्ट हैंड से करती हूँ। मेरे लेफ्ट हैंड बाएँ दाएँ हाथ में लिखने के प्रयास किया, पर मैं सॉरी मैंने बाएँ बाएँ हाथ के लिखने से प्रयास किया लेकिन मैं लिख नहीं पाती हूँ, ठीक है। तो कुछ लोगों का आदत लेफ्ट हैंड से लिखने की होती है और कुछ ज़्यादातर की राइट हैंड से होती है और कुछ लोगों की लेफ्ट यानी बाएँ हाथ से लिखने की होती है। आपकी कौन कौन सी आदतें आपके परिवार में किस सदस्य से मिलती है? बात करना, कई बार क्या होता है हमारी आवाज़ कभी मम्मा से मिलती है, कभी पापा से, कभी दादा से मिलती है, कभी चाचा से मिलती है। चलना, अपन किसके तरह चलते, उठना बैठना, ठीक है। तो ये आप अपने परिवार में बात करके खुद भरेंगे, ठीक है। बच्चों के लक्षण अपने माता पिता, दादा दादी, नाना नानी के लक्षणों से मिलते हैं। अपने जो भी लक्षण होते हैं अपने पूर्वज, मतलब जो अपने पीछे की पीढ़ी है, माता पिता या उनसे पीछे की पीढ़ी दादा दादी नाना नानी से मिलते हैं। इन लक्षणों को अनुवांशिक वंशानुगत लक्षण कहते हैं। इनको अनुवांशिक यानी छोटे छोटे लक्षण जो एक वंश से दूसरे वंश में आते जाते हैं, उन ऐसे लक्षण होते हैं। ये वंशानु ये वंशानुगमन अर्थात पीढ़ी दर पीढ़ी लक्षणों का गमन करते हैं कि जैसे जो गुण दादा दादी में होंगे वही माता पिता में आएंगे और वही पोते पोती में आएंगे। बच्चों में कुछ लक्षण आसपास के वातावरण से प्राप्त होते हैं जो वंशानुगत नहीं होते। तो दो तरह के गुण होते हैं, वंश वंशानुगत गुण और जो ऐसे गुण जो वंशानुगत नहीं होते। जैसे हमारा कई बार क्या होता है, कलर होता है, या फिर हमारे जैसे मान लो बालों की हेयर स्टाइल है, वो वंशानुगत नहीं है, वो बाहर आने के बाद हुई है। किसी का दांत टूट गया तो वंशानुगत नहीं है, जरूरी नहीं कि उसका हर, हर पीढ़ी का दांत टूटेगा। लेकिन हमारी नाक कैसी है, हमारे बाल घुंघरालू हैं या नहीं, हम बोलते कैसे हैं, हमारी आंखें कैसी है, तो ये सारे वंशानुगत हैं। ये हमारे वंशज, हमारे जो वन पूर्वज होते हैं जैसे दादा दादी नाना नानी, उन्हीं से हमें ऐसे गुण प्राप्त होते हैं, ठीक है। इसलिए कई बार देखो आप देखो देखा होगा, आप देखते हो हाँ इसकी शक्ल इसकी मम्मा से कैसे मिलते हैं, आप बोलते हो ना, ठीक है। आओ जाने, ग्रेगर जॉन मेंडल ने मटर के पौधे पर बहुत से प्रयोग का वंशानुगत के नियम की प्रतिपादित किए, इसलिए उन्हें अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है। और एक साइंटिस्ट है ग्रेगर जॉन मेंडल, ठीक है, ये इन्होंने फोटो दे रखी है। इन्होंने इन्होंने क्या किया, मटर, क्योंकि मटर भी जीव है, तो मटर के दादा दादी नाना नानी बनाए और उनसे फिर बेटे माता पिता बनाए, फिर पोते बनाए, यानी मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के पौधे बनाते गए और देखा कि देखो कैसे मतलब उनके गुण जो पुराने पौधे थे उनसे नए पौधों में गुण आते गए, ठीक है। तो उन वंशानुगत के बारे में जितने भी नियम है कि कैसे गुण एक जने एक एक पीढ़ी में से दूसरी पीढ़ी में आते हैं, वो इसी साइंटिस्ट ने दिए, इसलिए इसे अनुवांशिकी का जनक भी कहा जाता है, ठीक है। तो आपसे पूछे अनुवांशिकी का जनक किसे कहा जाता है, तो आपको बोलना है ग्रेगर जॉन मेंडल। और उन्होंने किसके ऊपर अपना जो भी प्रयोग है वो किस पे किए थे, मटर के पौधे पे, ठीक है। एक और साइंटिस्ट के बारे में पढ़ते हैं, डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने वंशानुगत नए गुणों वंशानुगत नए गुणों के निर्धारण हेतु कई शोध पत्र लिखे। इस कार्य हेतु उन्हें नोबेल पुरस्कार भी सम्मानित किया। तो नए जो हमारे अंदर गुण आते हैं ना, एक एक जुड़े एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में, तो उनके बारे में उन्होंने कई शोध किया, कई एक्सपेरिमेंट किए, कई प्रयोग मतलब कई जानकारी जुटाई और उन जानकारियों को लिखा, इसलिए उन्हें इस अच्छे काम के लिए नोबेल पुरस्कार भी दिया गया, ठीक है। हमारे देश के थे हरगोविंद खुराना। डॉक्टर राजेंद्र, फोटो देख सकते हो। पिंकी ने यह समझा कि हम अपने माता पिता या घर के अन्य सदस्यों जैसे होते हैं, लेकिन यह भी जानना चाहती थी कि क्या वह गुण जानवरों में भी होते हैं। तो जैसे गुण हम में होते हैं वैसे जानवरों में भी होते हैं क्या? क्या आपने जैसे मतलब मेरे से जैसे अपने माता पिता से बच्चों में जो गुण आते हैं, वैसे क्या गाय से अपने बछड़े में भी आती है? गाय अपने बछड़े को कैसे पहचान लेती है? देखा होगा ना, गाय का बछड़ा नहीं मिलता तो गाय खूब कितना चिल्लाती है और बछड़ा आते चुप हो जाती है। अपनी माँ भीड़ में आपको कैसे पहचान लेती है? वास्तव में प्रत्येक जीव में उसके माता पिता या पूर्वजों के गुण होते हैं। हम में हमारे माता पिता के गुण होते हैं, चाहे वो जानवरों की बात हो चाहे मनुष्य की बात हो, लेकिन उन गुणों में भी भिन्न भिन्न होते हैं। यहाँ तक कि जुड़वा बच्चे भी कुछ गुणों में एक दूसरे से भिन्न होते हैं। तो हमारे अंदर मतलब माता पिता के गुण हैं लेकिन पूरे पूरे नहीं है। पूरे पूरे अगर हो जाएं ऐसे कैसे, तो हम तो फिर माता पिता की शक्ल जैसे दिखाई दे। तो हमारे के अंदर गुण क्या होते हैं, थोड़े बहुत अलग हो जाते हैं और कुछ गुण रह जाते हैं, इसलिए हमें हमारे कुछ कुछ जो चीज़ें हैं वो माता पिता से दादा नानी से मिलती जुलती हैं, ठीक है। और मान लो दो जुड़े बच्चे भी हैं तो उनकी शक्ल ही एक जैसी होगी, लेकिन उनके गुण कुछ गुण ऐसे होंगे अंदरूनी जो अलग होंगे, ठीक है। तो हमारा पार्ट यहीं तक था। अब अपने क्या क्या सीखा, हमारा चैप्टर खत्म होता है। अलग अलग कारण कारणों से परिवार का एकल संयुक्त होता है। अपन ने देखा कि कैसे जॉइंट फैमिली क्यों होती है और एकल क्यों होते हैं। जो पैसे या जो भी रोज़गार है उसकी तलाश में चले जाते हैं तो उससे एकल परिवार बनते हैं। एकल और संयुक्त परिवार में सदस्यों की भूमिका अलग अलग होती है। एकल परिवार में सारे काम माता पिता को करने पड़ते हैं, जबकि संयुक्त परिवार में काम बट जाते हैं। कुछ लोग गोद लेकर बच्चों को पाल पोस करते हैं। गोद लेना जब अपन किसी कानूनी तौर पर किसी का किसी को अपने पास रख लें और उसके माता पिता होने का फ़र्ज़ पूरा करें और उसके पालन पोषण करें तो वो गोद लेना कहलाता है। ग्रेगर जॉन मेंडल ने अनुवांशिका का जनक कहा गया है। अभी बड़ी पढ़ाई है और अरविंद खुराना को वंशानुगत नए गुणों के निर्धारण हेतु नोबेल पुरस्कार से समाज नवाजा गया, ठीक है। तो ये सारे थे। अब आज के लिए इतना ही। आज अपना हो गया है पूरा। अब मैं रिक्त स्थान और ये दो तीन क्वेश्चन डिस्कस कर लेता हूँ आपको।
एंड एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में गुणों को जाना अनुवांशिकी कहलाता है, ठीक है। और वंशानुगत लक्षण कहाँ कहाँ से प्राप्त होते हैं? दादा दादी से होते हैं, नाना नानी से होते हैं, माता पिता से होते हैं, हाँ यानी इन सभी से प्राप्त होते हैं। तो बाकी क्वेश्चन आंसर आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में मिल जाएंगे, वहाँ से करने हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आपको पूरा चैप्टर समझ में आया होगा। कोई भी डाउट हो तो आप आराम से लिख सकते हैं। अब देखो लास्ट में ज्ञान की बात, ये रिश्ते हैं अनमोल, समझो इनका मोल। तो रिश्ते बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। जो लोग जॉइंट फैमिली में होते हैं ना वो बहुत खुश होते हैं, और यानी संयुक्त परिवार में, और जो एकल परिवार में होते हैं वो जॉइंट फैमिली जैसा सुख नहीं ले पाते। क्यों? वहाँ पे उनकी केयर टेक करने वाला कोई नहीं होता, खुद को एक दूसरे की केयर टेक करनी होती है। जॉइंट फैमिली में जब आप संयुक्त परिवार में रहोगे तो आपको त्यौहार मनाना, खेल कूद करना, शादी समारोह सब में बहुत आनंद आएगा, लेकिन एकल परिवार में ऐसा आनंद नहीं होता। इसलिए हमें रिश्तों को बनाने के रहना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा संयुक्त परिवार रहें, एकल परिवार ना बने, ठीक है। यही हमारे देश की संस्कृति है कि हम शुरू से संयुक्त परिवार में रहते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ आपको क्लास अच्छे से समझ में आई होगी। कोई भी दिक्कत हो तो आप लिख दें और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और रेगुलर पढ़ाई के वीडियोस देखते रहें और अपनी पढ़ाई करते रहें। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.